मैं आध्यात्मिक परिपक्वता के बारे में कुछ कहना चाहूंगा।
See, you
देखिए, आप लोग इतने वर्षों से Satsang करते आ रहे हैं, तो शारीरिक परिपक्वता, आपको लगता है कि अब आप शादी करने, बच्चे पैदा करने आदि के लिए पर्याप्त परिपक्व हो गए हैं, लेकिन मैं आध्यात्मिक परिपक्वता की बात कर रहा हूं।
physical maturity, yes, but I'm maturity.
आध्यात्मिक परिपक्वता के लिए एक मंत्र है, दूसरों की अशुद्ध परतें न देखें, मूल देखें।
Don't see impure layers of others, see the
आप समझ रहे हैं?
understand? એક ઇમ્પ્યોર લેયર્સ છે.
अशुद्ध परतें होती हैं। वो अभी बहुत गुस्से में है या सुस्त है या बहुत अहंकारी है, लापरवाह है आदि, हमें बस इतना ही दिखता है, केयरलेस है, ये सारी अशुद्ध परतें हैं।
આમ છે, એ છે. Layers.
लेकिन मूल, आपका स्वरूप, सार शुद्ध है।
Core, તમારું સ્વરૂપ, your sense is શુદ્ધ.
जितना मैं शुद्ध हूं उतने ही आप शुद्ध हो।
જેટલો હું શુદ્ધ છું એટલો તું શુદ્ધ છે.
भगवान महावीर जितने शुद्ध स्वभावी आत्मा के बारे में बात कर रहा हूं, आप उतने ही शुद्ध हो।
ભગવાન મહાવીર જેટલા સ્વભાવી આત્માની વાત
ये एक अद्भुत साधना है, ये आपको आध्यात्मिक रूप से परिपक्व बनाएगी।
Now, wonderful
हर किसी के मूल को देखें, अशुद्ध परतों को नहीं।
બધાનું કોર જુઓ, ઇમ્પ્યોર
समझना इतना आसान है, पर करना कितना मुश्किल।
to grasp so difficult.
एक बार आसपास देखो जरा, क्या मूल दिख रहा है या अशुद्ध परतें दिख रही हैं?
આજુબાજુ જુઓ, લેયર્સ દેખાય જુઓ જરા,
या तो आपको उसके कर्म दिखेंगे, या तो उसकी मनोदशा, या उसका शरीर दिखेगा, या तो उसके बाल ठीक नहीं है, दाढ़ी ठीक से नहीं की है, ये दिखेगा।
તમને એના દેખાશે, એના મૂડ દેખાશે, કાં તો એનું શરીર દેખાશે, કાં તો આના વાળ બરાબર નથી ઓલા, દાઢી બરાબર નથી એ દેખાશે.
अति सतही से लेकर व्यवहार या मनोदशा के स्तर तक, लेकिन आप मूल नहीं देख सकते हैं।
From to the moods level, behavior, mood. Core.
ज्ञानी वो प्रबुद्ध व्यक्ति है जो मूल को देखते हैं,
જ્ઞાની that enlightened person sees the core.
कोर को देखते हैं।
Core જુએ, ઇમ્પ્યોર લેયર્સ બી દેખાય પણ એને કોર બી દેખાય.
वो अशुद्ध परतों को देख सकते हैं, लेकिन वो मूल को भी देख सकते हैं। इसलिए उनके भाव में उतार चढ़ाव नहीं होता है।
ભાવમાં ફેરફાર
वो हर समय एक जैसे भाव में रहते हैं, जिसे समभाव कहते हैं। अगर आपको ये मुश्किल लगता है तो मैं आपको दूसरा विकल्प दे सकता हूं।
Okay, you find
दूसरे व्यक्ति को ऐसे देखें जैसे कि आप उस व्यक्ति को पहली बार देख रहे हैं।
see the other person as if you are seeing that person.
तुम्हें पता है क्या होता है?
You know what?
घटनाएं लगातार होती रहती हैं।
અરે ઇન્સિડન્ટ થાય કે ન થાય, તમારા મગજમાં કંઈ ને કંઈ ચાલ્યા.
कोई घटना हो या न हो, आपके दिमाग में लगातार कुछ ना कुछ चलता रहता है और वो सब आप पकड़ कर रखते हैं, आप उसे जाने नहीं देते, पकड़ के रखते हैं।
અને all that you hold on to, you don't go. You hold on to.
तो क्या होता है?
What happens?
दो आर होते हैं।
Two hours.
आप बार बार रिविजिट करते चले जाते हैं।
You go on revisiting again and
क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपके सभी दोस्त बाहर चले गए और केवल आपको ही नहीं बुलाया गया?
એવું બન્યું કે કોઈ બધા ફ્રેન્ડ ગયા તમને બોલાવ્યા ના હોય, કર્યું હોય કે નહીં?
क्या ऐसा कभी हुआ है? यदि आप कहते हैं नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ, तब आप नहीं जानते कि वो आपको छोड़कर चले गए हैं।
એવું નથી, તમને ખબર
बस इतना ही इसका मतलब है। जब हम छोटे थे तो हमारा यही शौक हुआ करता था कैसे समूह बनाना और किसी को बाहर कर देना।
નાના હતા ત્યારે આપણો આ શોખ હતો કેવી રીતે કોઈને એકલા
और अगर आप इसे सफलतापूर्वक कर सकते थे तो आपको लगता हम शक्तिशाली हैं।
do that successfully, you feel you powerful.
अब आप समझ रहे हैं कि यह एक कमजोर बर्ताव था।
Realizing that was gesture, right?
सही बात है? क्या ऐसा कुछ हुआ है तो उस घटना को याद करें जहां लोगों ने आपके साथ इतनी मीठी बातें की, लेकिन यह पता नहीं चलता कि पीठ पीछे क्या पक रहा है।
So, થયું છે યાદ કરજો. તો
तो उन्होंने आपको किसी कारण से बुलाया नहीं। ठीक है, गलत है, उन्होंने जो किया वो गलत था, लेकिन आपका मन इस घटना को रिविजिट करता है। कितनी बार? कम से कम पचास बार। उसने आपको कितनी बार आमंत्रित नहीं किया और आपने इसे कितनी बार रिविजिट किया? देखो, आप अपने अतीत को रिविजिट करते चले जाते हो, तो भले ही अब सब कुछ ठीक चल रहा हो, कुछ भी बुरा नहीं हुआ हो, फिर भी दुख उत्पन्न होता रहेगा।
અત્યારના બધું સારું હોય, કાંઈ ખરાબ તો બી દુઃખ
आपका विनिर्माण संयंत्र बहुत अच्छा काम कर रहा है। किसी चीज का, दुख का।
દુઃખનું.
समझ आया आपको?
You got it?
ऐसा नहीं है कि आप केवल अतीत को रिविजिट कर रहे हैं, बल्कि ये हमेशा आपके दिमाग में गूंजता रहता है।
Not only that you're revisiting the past, it is always ringing in your head.
दो आर याद रखें, रिविजिट मत करो और ये आपके दिमाग में रिंगिंग नहीं होना चाहिए।
બે આર યાદ રાખજો, રિવિઝિટ.
जैसे ही ऐसा होता है, समझो ओ मैं कमजोर हो रहा हूं, तो मुझे क्या होना चाहिए?
I'm getting to be
शक्तिशाली।
powerful.
इसलिए आपको बहुत सारे अतीत को मिटाने की जरूरत है। क्या आपको एहसास है कि आपको
You have to
आपकी तेज याददाश्त ही आपके दुख का कारण है?
તમારા દુઃખનું કારણ છે.
मैं तो कहूंगा कि यदि आप आध्यात्मिक पथ पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको अतीत को मिटाना सीखना होगा।
Progress on the spiritual
हर दिन आपके जीवन में 24 घंटे का अतीत जुड़ जाता है, इसलिए आपको मिटाते रहना होगा।
એટલે ભૂલ કર્યા જ કરવું પડે.
इसलिए जैन धर्म में प्रतिक्रमण का सुंदर विधि है।
ક્રમણ
प्रतिदिन प्रतिक्रमण करें और अतीत को मिटा दें। हम मिच्छामि दुक्कड़म कहते हैं पर्युषण में।
બોલે
इसका क्या मतलब है?
મિચ્છામી દુક્કડમ
यदि आप किसी से पूछेंगे तो वो कहेंगे क्या मांगना? गलत।
રોંગ.
उस घटना को भूल जाना। आप क्षमा मांगते हैं और दो दिन बाद आप फिर से पूरी घटना को रिविजिट करते हैं और फिर यह आपके दिमाग में रिंगिंग करता है।
પછી બે દિવસ પછી again you revisit the whole incident and then again
देखिए आपने क्या किया है। लेकिन अगर आप इसे मिटा देते हैं, मिच्छामि दुक्कड़म, मिच्छामि दुक्कड़म प्राकृत में है, संस्कृत में इसका मतलब है मिथ्यामि दुष्कृतम।
મિચ્છામિ
अर्थ मैंने जो कुछ भी गलत किया है वो मिथ्या हो जाए। लेकिन ये केवल क्षमा करने के बारे में नहीं है, ये भूलने के बारे में है। अत्यंत महत्वपूर्ण। बरसों पहले जब हम ट्रेन से सफर करते थे तो शौचालय के पास धातु की प्लेट होती थी, ट्रैवल लाइट। कई निर्देश होते हैं, उनमें से एक ट्रैवल लाइट। हाँ, अध्यात्म के पथ पर आगे बढ़ना है तो ट्रैवल लाइट करो। हम इतना भावनात्मक सामान लेकर चलते हैं, सुबह उठने पर भी हमारा सिर भारी रहता है। ट्रैवल लाइट, मैं ये केवल वस्तुओं के संबंध में नहीं कह रहा हूं, ट्रैवल लाइट। आप सुबह कितने तरोताजा होते हैं। जब आप सूरज को देखते हैं तो आपके दिमाग में कुछ भी नहीं आ रहा है क्योंकि सामान नहीं है। चाय या कॉफी पीते समय बीच में कुछ नहीं आता क्योंकि कल का सब कुछ रात में मिट गया।
Nothing in between because yesterday erased night.
तकिए पर सर रखने से पहले आपने इसे मिटा दिया है। आपको जो कुछ भी सीखना है आप सीखते हैं और आप उसे मिटा देते हैं।
Whatever you so
अगर मिटाए नहीं तो क्या होगा?
You don't erase what happens?
आप रिविजिटिंग करते रहते हो, इसलिए आप भय, क्रोध आदि पैदा करते चले जाते हो।
You go on revisiting, so you go on creating fear and anger, fear, anger, etc.
अगर आप ध्यान दें तो जैसे ही आप रिविजिटिंग करते हैं, मान लीजिए कि प्रश्न असुरक्षा का है, मेरा क्या होगा?
Revisit હોય શું થશે?
जितना अधिक आप रिविजिट करते हो उतना ही अधिक आप भय पैदा कर रहे हो, उतना अधिक आप क्रोध पैदा कर रहे हो।
More you revisit, more you are creating, more you are creating anger.
और जब ये सब एक साथ आता है तो आप दमन का रास्ता अपनाते हैं और आप कमजोर और कमजोर हो जाते हैं।
આ બધું ભેગું થાય એટલે then you take the path.
तो आध्यात्मिक अपरिपक्वता होगी, उसने मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया?
So, spiritual would be, why did he behave with me?
आध्यात्मिक परिपक्वता होगी, जब वो मेरे साथ ऐसा व्यवहार करेगा मुझे कैसी प्रतिक्रिया देनी चाहिए।
Spiritual maturity would be, when he behaves like this with
अब जरा देखिए आप कहां खड़े हैं।
now just check where you stand.
हर बार वो मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों कर रहा है?
કરે કરે ભગવાન કે હું સર્પ
अगर वो ऐसा करता है, भगवान महावीर ने केवल ये सोचा, अगर वो सांप मुझे काट ले तो मुझे क्या करना चाहिए। सांप ने ऐसा क्यों किया, ये विकल्प ही नहीं आया, इसलिए वे भगवान बने।
પેલા સર્પે એવો વિકલ્પ
हम वहीं फंस जाते हैं।
અને આપણે ત્યાં જ અટકી જઈએ How dare that person does that?
उस व्यक्ति की ऐसा करने की हिम्मत कैसे हुई?
Why?
क्यों? बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है।
Freedom of speech and expression.
तो दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं उससे आपको कोई लेना देना नहीं है। सही है या गलत? ठीक है, अब एक बात पे आप मुझसे सहमत नहीं होंगे अगर मैं कहूं सच्चा सुख क्या है।
Now, say,
अपने एक प्रवचन में मैंने समझाया था कि सच्ची खुशी एफ ओ सी है,
true happiness is C, free of cost.
फ्री ऑफ कॉस्ट।
જે સુખ ના હોય તે સુખ નથી.
वो सुख जो निःशुल्क नहीं है वो सुख नहीं है। आप सब अपना फोन निकालो और देखो, निकालो फोन।
ફોન કાઢીને જુઓ, ફોન બધા. હા, મનમાં વિચારો કેટલાનું છે આ?
हाँ, अब जरा सोचिए कि ये कितने का है,
પાંચ હજારથી રેન્જ.
शायद पांच हजार से चालीस हजार रुपए तक।
હા, for this
आपने इसके लिए भुगतान किया, इसका मतलब ये सुख नहीं है। सच्चा सुख, ट्रू हैप्पीनेस है F O C, free of cost.
happiness, true happiness is F O C, free of cost.
ध्यान करने से या अपने विचारों की सकारात्मकता से आप खुद को सुखी कर सकते हैं।
By, by meditating, by positivity of your thoughts, you can make yourself happy. જે happiness માટે તમારે and expensive હોય એટલું એ સુખ નથી, એ જેમ દારૂ પીને આપણે દુઃખ સોલ્વ
आपका सुख जितना महंगा है उतना ही वो सच्चा सुख नहीं है। ये केवल दुख को भूलना है। जैसे शराब के सेवन से हम अपने दुखों का समाधान नहीं करते, बस उन्हें भुलाते हैं।
ભૂલાઈ જાય છે, એવી રીતે બાય ઓલ this તમે દુઃખને ભૂલવાની કોશિશ કરો.
इसी तरह ये सब दुख को भुलाने का प्रयास मात्र है, ये सुख नहीं है।
This is not
आप लोग इतने कमजोर, इतने कमजोर हो गए हो।
so weak, so weak.
यदि एक इच्छा पूरी नहीं होती है तो आपके मन में आत्महत्या का विचार आता है।
એક ઈચ્છા પૂરી એ ચૌદ વર્ષ વનવાસમાં તો એક દિવસે રામ સીતા વિચાર નો વિચાર.
वहीं चौदह साल के वनवास में भी राम, सीता या लक्ष्मण के मन में एक दिन के लिए भी आत्महत्या का विचार नहीं आया। ये ताकत है, इसलिए उनके मंदिरों का निर्माण किया जाता है।
એટલે
अच्छा, मुझे बताओ, क्या किसी के पास मर्सिडीज है?
અચ્છા, મને એટલું કહો, કોઈની પાસે મર્સિડીઝ હોય? I am not asking you,
मैं आपसे पूछ नहीं रहा, लेकिन क्या किसी के पास मर्सिडीज है?
છે કોઈની પાસે?
मान लीजिए कि आपके पास एक मर्सिडीज है और आपका दोस्त बहुत गुस्से में है, वो ये भी नहीं जानता कि वो क्या सोच रहा है, बोल रहा है, कर रहा है।
તારી પાસે મર્સિડીઝ છે અને ફ્રેન્ડ હોય ભયંકર ગુસ્સામાં, does not even know what doing.
और अगर वो कहता है, आकाश मुझे अपनी मर्सिडीज दो, क्या आप उस समय उसे दोगे?
કે કે આકાશ મને તું આ તારી મર્સિડીઝ, તું તે
आप कहेंगे पहले शांत हो जाओ, क्योंकि इस मूड में तुम मरो या न मरो, लेकिन तुम मेरी कार को जरूर नष्ट कर दोगे।
શાંત થઈ જા આવા ખલાસ જ કરશો તારી તો જાય પણ મારી ગાડી ખલાસ કરી રાઈટ?
सही है? कम से कम जब वो गुस्से में है तो आप उसे नहीं दोगे।
ગુસ્સામાં હોય ત્યારે તો you so when you are in anger, you don't anger, you would not
तो जब आप उस क्रोध में हो, मतलब जब वो व्यक्ति क्रोध में हो, आप अपनी कार की चाबी नहीं देंगे क्योंकि वो उसे ठोक देगा। और जब आप गुस्से की स्थिति में होते हैं तो आप खुद को निर्णय लेने का मौका देते हैं।
and when you are in the anger, you give yourself
दुर्घटना अवश्य होगी।
accident થવાનો
आपको कहना चाहिए मैं अभी निर्णय नहीं लूंगा, मुझे पहले शांत होने दो, बाद में। समझ आया? आपने नो स्मोकिंग जोन देखा होगा। आजकल ज्यादातर सार्वजनिक स्थानों पर नो स्मोकिंग जोन है।
zones વગેરે.
इसी तरह आपको अपने घर में भी नो एंगर जोन लिख देना चाहिए, कम से कम दो घंटे के लिए। आपको करना चाहिए रात आठ बजे से रात दस बजे तक ये कमरा नो एंगर जोन है। तो अगर आप गुस्सा करना चाहते हैं तो कब कर सकते हैं? अगले दिन। लेकिन अगले दिन आपको गुस्सा आएगा ही नहीं, क्योंकि ये सिर्फ भावनाओं का आवेश है। अगर आप एक सेकंड के लिए भी क्रोध को जीत सकते हैं तो आपने उस पर जीत हासिल कर ली है। आप समझ रहे हैं? मान लीजिए कोई कारखाना है, कच्चा माल आता है, उसे प्रोसेस किया जाता है और तैयार माल बाहर आता है।
કોઈ એની અંદર આવે ફિનિશ ગુડ્સ નીકળે.
अगर तैयार माल दुख है या गम है तो कच्चा माल क्या है?
If the finished good is unhappiness, misery, sorrow,
एक कारखाना है, कच्चा माल आता है, कुछ होता है और उसमें से तैयार माल निकलता है।
material આવે છે, થાય છે
उसी तरह उदाहरण के रूप में जो निकलता है वो दुख है।
in the same in this જેમ આ જે નીકળે છે એ દુઃખ છે.
तो दुख का कच्चा माल क्या है?
મટીરિયલ ફોર દુઃખ.
तो सामान्य नाम विकार।
So so વિકાર it's an emotion which is negative emotion coming from your negative.
ये विकार क्या है? ये आपके नकारात्मक विचारों से आने वाली नकारात्मक भावनाएं हैं।
You know,
भावनाएं यानी इमोशंस। आप भाषा बदल के वही बात नहीं दोहरा सकते, है ना?
so <laughs> say the same thing.
तो नकारात्मक विचारों से नकारात्मक भावनाएं बाहर आती हैं।
Coming out thoughts.
तो संक्षेप में विचार, हम नकारात्मक की बात कर रहे हैं क्योंकि ये दुख है।
ટૂંકમાં
यदि आप दो नकारात्मक को रद्द करते हैं और भावनाएं आपके विचारों में से आती हैं तो नकारात्मक विचार कच्चा माल है और हाँ, नेगेटिव थॉट्स और दुख तैयार उत्पाद है।
thoughts. So negative thought finish product.
क्या आप सहमत हैं? आप झूठे हो। यहां आप हां बोल रहे हो, लेकिन बाहर जाके यदि आप किसी कारण से दुखी हो जाते हैं, आप दोष देंगे
Will blame
परिस्थिति को, क्योंकि मेरे माता-पिता सहमत नहीं हैं, मैं दुखी हूं।
દુખી say that
क्या आप ऐसा नहीं कहेंगे? लेकिन अभी आपने कहा आपके दुख का कारण क्या है?
દુઃખ કારણ દુઃખ
आपके विचार। उन विचारों में अहंकार, अपेक्षा कुछ भी हो सकते हैं।
whatever.
ये अलग-अलग घटनाओं में अलग-अलग हो सकता है। तो यहां पर आप इसके लिए सहमत हुए कि दुख के तैयार उत्पाद का कच्चा माल विचार है। लेकिन जैसे ही आप सत्संग से बाहर निकलते हैं, आप क्या कहते हैं?
आप परिस्थितियों को, चीजों को, व्यक्ति या परिस्थितियों को दोष देते हैं। सही है या गलत? देखिए, इसका मतलब है कि ये आपके मान्यता में नहीं गया है, क्योंकि आप बार बार सुन रहे हो, आप अपने दुख के लिए जिम्मेदार हैं, आप अपने खुद के दुश्मन हैं, आप अपने दोस्त हो, इसलिए यह सिर्फ गूंज रहा है। लेकिन अगर ये आपके मान्यता से होता तो बाहर जाने के बाद भी आप किसी को दोष नहीं देते। मैं अपने दुख का एकमात्र कारण हूं। नहीं बापा, परिस्थिति खराब हो तो मन की स्थिति भी खराब हो जाती है, है या नहीं? अगर परिस्थिति, अगर किसी की आर्थिक स्थिति खराब है, तब बेचारे की रातों की नींद उड़ जाती है, तनाव में रहता है, ऐसा होता है या नहीं? इसलिए जब परिस्थिति खराब होती है तो मन की स्थिति खराब होती है। अगर परिस्थिति अच्छी है तो मन की स्थिति अच्छी है। तो मन की अच्छी या बुरी स्थिति का कारण अच्छी या बुरी परिस्थिति है। ये आपकी गलत मान्यता है, ये आपकी अज्ञानता है, और इसलिए आपको Satsang करना चाहिए। एक फोन कॉल सारी खुशियों को दुख में बदल सकता है, एक घटना बदल सकती है, एक बात बदल सकती है, हाँ या नहीं? फिर आप कैसे कह सकते हैं कि परिस्थितियां आपको खुश करती हैं? वो विचार है जो आपको खुश कर रहा है। आप समझ रहे हैं? एक बात समझो, यदि कोई बुरी परिस्थिति और मन की बुरी स्थिति है, ये समझ में आता है। लेकिन अगर कोई अच्छी परिस्थिति है और आपके मन की स्थिति खराब है तो ऐसा कभी-कभी होता है या नहीं? मान लीजिए आप अपने दोस्त के साथ हैं और मैं आपको मेरे साथ मानसरोवर आने के लिए कहता हूं, चलो मानसरोवर, तो वो कितना खुश है और वो दोस्त घाटी में है। हम दोनों एक जैसा नाचते हैं, फिर भी उसे मानसरोवर में आमंत्रित किया है। तो एक को मानसरोवर के लिए चुना जाता है तो दूसरे को बहुत दुख होता है। सही? सही है, वो अच्छी परिस्थिति में है, इसलिए वो अच्छी मन की स्थिति में है। ये सामान्य ज्ञान है। ये मेरे साथ नहीं हुआ है, मैं एक बुरी परिस्थिति में हूं, इसलिए जाहिर है मेरी मन की स्थिति खराब होगी। ये आपका ऑब्वियस है। और मैं उससे कहता हूं, तुम चिंता मत करो, मैं अपने परिवार के साथ रिट्रीट के लिए जा रहा हूं। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं एक क्रूज पर जा रहा हूं और हम केवल पचास लोग हैं और तुम आ सकते हो, तुम मेरे कमरे में रह सकते हो, तुम पर्सनल सेवा कर सकते हो। अब बताओ मानसरोवर उसे कितना सुख देगा? लेकिन मानसरोवर रद्द नहीं हुआ है, इसलिए परिस्थिति अच्छे से बुरे में नहीं बदली है। तो अभी परिस्थिति है, लेकिन मन की स्थिति है। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि परिस्थितियां जिम्मेदार हैं? परिस्थितियां और मन की स्थिति, परिस्थितियां और मन की स्थिति स्वतंत्र चीजें हैं। आपके विचार हस्तक्षेप करते हैं और आपकी मन की स्थिति को बदल देते हैं। आपको समझ में आ गया?